जय हिंद साथियों, अभी छात्रों में बहुत ज़्यादा निराशा है वेटिंग को लेकर के, उन्हें सफलता हाथ तो नहीं लगी है, पर मैं दोस्त कहना चाहता हूं कि आपको घबराना नहीं है। ना कभी हार होती है ना कभी जीत होती है। मैं सत्य कह रहा हूं, ना कोई झुकता है और ना कोई झुकाता है। एक परिस्थिति और समय है जो मनुष्य को झुकाता है। आप कभी विजयी नहीं हो सकते, लेकिन आपको अवसर विजयी दिला सकता है। मेरे दोस्त, मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि जिंदगी में कभी निराश मत होना, कभी भी निराश नहीं होना। आपकी लाइफ है, आपकी जिंदगी है, तभी खुशी है और तभी दुख है। तुम्हें क्या, तुम सच में क्या लाए थे जो तुम्हें लगता है कि मैं खो दिया? तुम कुछ भी नहीं लाए, सब यहीं पे कमाना है और सब यहीं पर खोना है। मेरे प्यारे, आपको घबराना नहीं है, क्योंकि घबराने से, निराश होने से आगे का और भी काम आपका खराब होगा, आप और भी लॉस में जाओगे। मेरे दोस्त, सदैव प्रसन्न रहने की जरूरत है और ज्ञानी सर्वदा प्रसन्न रहते हैं। अगर आप प्रसन्न नहीं है, दुखी नहीं है, तो कहीं ना कहीं आपके पास ज्ञान नहीं है, क्योंकि ज्ञान ही एक ऐसा चीज है जो जिसे जिसके द्वारा आप प्रसन्न हो सकते हैं। हर समस्याओं का समाधान है, बस आप करते नहीं हैं। अब अगर अगर आप सफल नहीं हुए हैं तो आप ये सोचें कि उस कार्य को मैंने प्रयास किया ही नहीं किया, मैं वहां तक पहुंचा ही नहीं, इसीलिए मुझे सफलता नहीं मिली। तो फिर किस बात का अफसोस जब आपने किया ही नहीं? तो फिर आप, मैं मानता हूं कि कभी-कभी जिस टारगेट से मैं काम करता हूं वो टारगेट से अधिक काम मुझे करना पड़ता है, तभी हमें सफलता मिलता है। मेरे दोस्त, इस संसार में कोई किसी को ना झुकता है और ना झुकाता है। आपको अगर कोई वैल्यू दे रहा है, अगर आपको कोई सलाम कर रहा है, तो हो सकता है वो मूर्ख है। इसीलिए ज्ञानियों तो हमेशा झुकाते हैं, किसी के पास झुकते नहीं हैं। ज्ञानी ज्ञानी हमेशा किसी दूसरे को झुकाते हैं, वो किसी के पास झुकते नहीं हैं। ज्ञानियों के पास लोग जाते हैं, ना कि वो किन्हीं और के पास जाते हैं। तो दोस्त, आपको निराश होने की जरूरत नहीं है। आप ज्ञानी हैं, आप इस दुनिया के लिए चलाने के लिए आपको सबसे बड़ा जो चीज है वो ज्ञान, और अगर आपके पास ज्ञान है तो आप सदैव खुश हैं। मेरे दोस्त, आप कहते हो कि मैं किसी काम में, अगर किसी काम को लेकर के मैं निराश हूं तो गलत। आप निराश हो रहे हैं तो आपका मेंटलिटी, आपका सोच आपको निराश कर रहा है। अगर आप अच्छे सोच के हैं तो उसी पल को, कहने का मतलब है, मैं एक एग्जांपल के तौर पे आपको बताना चाहता हूं। एक व्यक्ति जा रहा था, एक व्यक्ति जा रहा था और उसके हाथ में गोली लग गया। वो व्यक्ति सोचता है कि मेरे हाथ में तो गोली लग गया, मैं मर जाऊंगा, उतना निगेटिविटी माइंड में सोच लिया, और यही सोच करके वो वहीं पर गिर पड़ता है और वह हॉस्पिटल भी नहीं जा पाता है और उसकी मृत्यु हो जाती है। दूसरा व्यक्ति घर से बाहर निकलता है, उसे हाथ में कोई गोली लगता है, उसे सोचता है यार मेरे हाथ में गोली ही लगी है ना, मेरे सीना में तो नहीं लगा, मेरे सर में तो नहीं लगा, और मैं अभी तक गोली लगने के बाद भी जीवित हूं, मैं हॉस्पिटल तक जा सकता हूं, मैं अपने आप को इलाज करवा सकता हूं और मैं ठीक हो सकता हूं। वो जल्दी से किसी तरीके से हॉस्पिटल तक जाता है और उसका ट्रीटमेंट होता है और वह ठीक हो जाता है। मेरे दोस्त, कभी भी आपको घायल होने की जरूरत नहीं है, और अपने आप को घायल तुम मान रहे हो, तुम कभी घायल नहीं हुए हो, तुम कभी भी घायल नहीं हो, तुम्हारे में वो शक्ति है। और मैं दोस्त एक बात बता दूं, घायल शेर ना तो और भी कमाल दिखाता है। जब इंसान को जख्म मिलता है, जब इंसान को दर्द मिलता है ना, तो उसका रूप तो और भी भयानक और विकराल होता है। तुम दिखा दो अपना भयानक रूप। आज आपका ग्रुप डी में रिजल्ट नहीं हुआ मेरे दोस्त, और इससे बड़ा होगा, दरोगा होगा, और होगा, किसी और में होगा, आपकी जीत पक्की है। अपने मन को मत निराश करो, क्योंकि मन ही आपका शक्ति है, मन ही आपका सब कुछ है। मैं सच कह रहा हूं, अपने आप को हमेशा अच्छा बनाए रखो, अपने आप को हमेशा खुश रखो, किसी की बातों से कभी दुख नहीं होना। अगर तुमको कोई कुछ बोल दिया, अगर तुम्हें सफलता नहीं मिली, तो किसी और की वजह से तुम्हें क्यों क्या दुख होने की जरूरत है। तुम ये सोचो कि अगर मैं किसी काम को कर रहा हूं तो, तो मैं कर रहा हूं तो वो काम किसी और पर निर्भर है, उसके उस पर निर्भर करता है। अगर मैं किसी काम को कर रहा हूं, अगर वो मान लेते हैं मैं रास्ते में ही जा रहा हूं, कोई हमें गाली दे दिया, कोई हमें मार दिया, तो क्या मैं उस वजह से अपने कार्य को करना छोड़ दूं? नहीं, आपको अपना कार्य में लगे रहना है, आपको किसी और से प्रभावित नहीं होना है। आप इतनी मजबूत बनो कि दूसरे को प्रभावित कर दो। आपकी बात लोग सुने, आप लोगों की बात नहीं सुनो। सुनो लेकिन उससे आपको प्रभावित नहीं होना है। अच्छाइयों को पकड़ो और बुराइयों को त्यागो। मेरे दोस्त, मैं सत्य बता रहा हूं, सत्य को, राह को स्वीकार करो, क्योंकि सत्य ही, परम सत्य ही आपको आगे ले जाएगा। सच को जानो। हाँ, किसी भी चीज में कोई अगर व्यक्ति आगे कोई काम कर रहा है, उसका सत्य जान रहा है कि ये काम मुझसे नहीं होगा, ऐसे तो कोई भी ऐसा काम नहीं है कि आपसे नहीं होगा, लेकिन आपको संभावना दिख जाती है। जैसे कि आप कुछ वैसा काम, आपको अगर 50 केजी वजन उठाने का है और आप 100 केजी उठाने लगोगे, क्या उठा पाओगे? तो कहने का मतलब अपने सामर्थ्य और शक्ति, और अगर जिस काम में आप लग गए हो तो ये पूर्ण विश्वास आपको लगाना पड़ेगा कि मैं इस काम को अवश्य करूंगा। आप वही काम में लगे जिसपे आप सामर्थ्य से आप अपने काम को कंप्लीट कर सकते हो। और आप कोई भी काम हो, मैं सत्य बता रहा हूं कि करोगे। अगर आप 50 केजी वजन उठा रहे हो, 100 केजी उठाना है तो आपको समय लगेगा, लेकिन अभी आपको उठाने का 50 केजी का है तो अभी जिस लेवल में आप हैं उस लेवल को बढ़ाइए और आगे बढ़िए, आप इससे भी अच्छी अच्छी सफलता को प्राप्त कर सकते हैं। मेरे दोस्त, एक दरवाजा बंद होता है तो कई दरवाजा खुलता है। मैं सच बता रहा हूं, एक राह में जब आप चल पड़ते हो और एक कार्य में लग जाते हो तो दूसरे कार्य को करने का आपको मौका नहीं मिल सकता है। लेकिन एक कार्य बंद होने के बाद कई दरवाजे, कई काम नजर आते हैं, उसमें से सबसे अच्छा काम हम चुनेंगे और अच्छा काम से ही हम आगे बढ़ेंगे और हमें सफलता मिलेगी। दोस्त, कभी भी निराश होने की जरूरत नहीं है, किसी की बातों से प्रभावित नहीं होना है। कोई गाली दे, कोई मारे, कोई प्यार करे, कोई नहीं करे, कोई नफरत करे, कुछ भी करे, आपको कोई सहायता करे या ना करे, कोई आशा दे करके आशा तोड़ दे, यार जिंदगी में बहुत परेशानियों आपको आ जाए, फिर भी आप मुस्कुराना सीख जाओ, क्योंकि मुस्कुराने में ही आपको बहुत बड़ी ताकत है। मैं सच बता रहा हूं मेरे दोस्त, वीडियो बहुत लंबा मैं नहीं करना चाहता हूं और मैं उन लोगों को मोटिवेट करना चाहता हूं जो बहुत ज्यादा जीवन से दुखी है, निराश है। आपको निराश होने की जरूरत नहीं है मेरे दोस्त, मैं सच में कहता रहा हूं, एक मुस्कुराहट आपकी जिंदगी बदल जाएगी। तो सो प्लीज मेरी बातों पर एक बार आप मुस्कुरा तो दीजिए। अपने गम को भुलाने के लिए आपको मुस्कुराना पड़ेगा। मैं जानता हूं कि आप बहुत ज्यादा अंदर से दुखी हैं, लेकिन ऊपर से सही मुस्कुराना ही पड़ेगा। अरे किसी की मूर्खता पर हंसिए, अगर कोई मुझे गाली दे रहा है तो आप हंसिए, वो गुस्सा से अपने आप को सोचिए, हो क्या मूर्ख है, कितना मूर्ख है, वो मुझे गाली दे रहा है, उसकी मूर्खता पर हंसिए। कोई हमें सफलता नहीं दिया, किसी का हाथ में सफलता था, वो अगर नहीं दे तो उसके मूर्खता पर हंसिए, उसके कमियों को देख करके हंसिए। अपने आप में कमी को, अपने आप को कमियों को देखिए, सुधारिए, परंतु आप निराश नहीं होइए मेरे दोस्त। आपको आगे बढ़ने की जरूरत है और आगे का राह आपका बड़ा ही भयानक और विकराल होगा। अपने मन को निराशा नहीं करें, आपको जीतना होगा, आपको आगे बढ़ना होगा। तो मेरे दोस्त आज इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट करें। बस।